मेडिकल दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको सबसे पहले नार्टिकेशन मुफ्त में मिल सके हेलो फ्रैंड मैं हूँ आपका मेडिकल दोस्त और मेरे इस मेडिकल दोस्त चैनल में आप सब लोगों का बहुत ही स्वागत है आज हम फिर से एक निव और फ्रेस वीडियो के साथ हाजी रहें आज हम आम के गुठली के उपर चर्चा करेंगे जैसे कि भूल से भी आम की गुठली को कच्रे में फेकनी की गलती ना करें वरना जिंदगी बर पस्ताते रह जाएंगे आम को फलो का राजा का जाता है जिसका मुख्य कारण आम का मीठा स्वाद है आम का सेवन हमारे सरीर के लिए बहुत ही ज्यादा फायदा मंद होता है लेकिन क्या आप जानते हैं आम की गुठली भी हमारे सरीर के लिए बहुत ही ज्यादा फायदा मंद है आज इस वीडियो में हम आपको आम की गुठली से होने वाल फाइदे के बारे में बताने जा रहे हैं अगर आप भी बालो में जूव की समस्या से परशान हैं तो इस इस्तिति में आम की गुठली आपके लिए बहुत ही अच्छा उपाय साबित होगा इसके लिए सबसे पहले आपको आम की गुठली को शुखा लें और अच्छी तरश सुख जाने के बाद गुठली पीसकर पाउडर बना लें फिर इस पाउडर में नेबू का रस मिलाकर अपने बालों में लगाएं ऐसा करने से आपके बालों में जो की समस्या समाप्त हो जाएगी आज के इस दौर में काफी लोग मुठापे से परिशान हैं जिसे कम करने के लिए लोग देर सारे उपाई भी करते हैं अगर आप भी मुठापे मुठापा कम करना चाहते हैं तो आपको आम की गुठली का इस्तमाल करना जरूरी जरूर करना चाहिए सिमित मात्रा में आम की गुठली से बने पाउडर के सेवन से सरीर में मौझूद खराब कोलिस्टराल के अस्तर को कम किया जा सकता है जिससे सीधा असर आपके ब्लड सर्कुलेशन पर पड़ता है वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बता है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद